हेलो बच्चों, नमस्कार, जय श्री कृष्ण, राधे राधे। कैसे सब? I hope आप सब अच्छे से होंगे, मस्ती से पढ़ाई कर रहे होंगे। I am Amarnath Anand, Anna sir, BTech from IIT Delhi and स्वागत है आप सभी का इस चैनल पर जिसका नाम है ANNA ACADEMY Kota. बच्चों, आपने थंबनेल देख लिया होगा और साथ ही साथ ये जो न्यूज है अभी जस्ट मेरे ख्याल से दो दिन पहले की है। This is updated on twenty second of February और साढ़े तीन बजे की न्यूज है, है ना। हम हो सकता है मुझसे मिस हो गई थी, इसलिए मैंने सोचा आपको अपडेट कर दूं एक बार। आ, इस न्यूज से एंजाइटी नहीं लेना है। इस न्यूज में मेरे ख्याल से तो कोई ऐसी नेगेटिव बात नहीं है। न्यूज इज मेरे हिसाब से पॉजिटिव है और बाकी आप लोग अपने कमेंट्स में बतला सकते हैं कि आपको कैसा लग रहा है न्यूज के बारे में, है ना। C U E T U G two zero two four, उसके बाद जो लिखा हुआ है वो थोड़ा सा देखने में लग रहा है कि सी यू ई टी के लिए एग्जामिनेशन के लिए बतलाया जा रहा है और इसमें बोला कि NTA likely to eliminate normalisation process, check key changes announced by M Jagadesh Kumar. इन्होंने ही शायद इंट्रोड्यूस किया था इस पर्टिकुलर सीयूईटी एग्जामिनेशन को, ठीक है ना। तो CUET UG two zero two four registration is expected to begin soon और इन्होंने कुछ एग्जाम पैटर्न में चेंजेस बतलाए हैं। uh, जरा सुनते हैं, देखते हैं, है ना, काफी इंटरेस्टिंग सा लग रहा है। uh, तो CUET UG two zero two four registration is expected to begin soon ahead of the entrance examination. University Grant Commission UGC के जो चेयरमैन हैं M Jagadesh Kumar has announced several changes in the examination pattern. He told PTI uh, that NTA is planning to conduct examination in a way that normalization of the marks will not be required. तो CUET के एग्जामिनेशन में ये ऐसा बतला रहे हैं कि नॉर्मलाइजेशन जो है मार्क्स की उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। इस बार अपन ने देखा कि जो जेईई मेन का एग्जामिनेशन हुआ था उसमें नॉर्मलाइजेशन को लेकर बहुत ज्यादा इश्यूज आए थे। आ, कहीं ना कहीं पहले ऐसा लग रहा था, बहुत सारे वीडियोस में ऐसा मैंने भी देखा, लोगों ने बतलाया कि आ, जो उनके पास डेटा है जो बच्चों से कलेक्ट किया गया था तो उसके हिसाब से उन लोगों ने बतलाया सभी लोगों ने कि भाई आ, जो ट्वेंटी नाइन की शिफ्ट है उसमें ज्यादा बच्चे थे और ऐसा बताया। बट लास्ट दो वीडियोस जो मैंने बनाए उसमें मैंने क्लियरली बतलाया कि उनकी तरफ से जो डेटा रिलीज है, ऑफिशियल डेटा जो रिलीज है, उसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। आ, सब में बराबर स्टूडेंट्स बिठाए गए हैं करीब करीब on the basis of gender as well as category, और जो भी नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं सब सब बराबर बराबर ही करीब करीब रहा है। और नॉर्मलाइजेशन के कारण फर्क इसलिए पड़ा क्योंकि पेपर की डिफिकल्टी लेवल कहीं ना कहीं डिफरेंट रही, जिसका उन्होंने जवाब दिया था। मुझे अभी तक ध्यान है कि भाई हम पेपर की जो जो चीजें हैं वो इंश्योर नहीं कर सकते क्योंकि कहीं ना कहीं ये कंप्यूटर ओरिएंटेड होता है और काफी रैंडम सा प्रोसेस होता है, उसमें हम इस ये सब चेक वेक नहीं कर सकते हैं ना। जो बन गया जो बन गया वो बच्चों को अपने हिसाब से देखना पड़ेगा और नॉर्मलाइजेशन के थ्रू हम सब चीजों को बराबर कर देंगे। और उस नॉर्मलाइजेशन के कारण जो काफी बच्चे ऐसे थे जिनका अच्छे नंबरों के बाद भी परसेंटाइल काफी कम रही थी, तो नॉर्मलाइजेशन के कारण ये प्रॉब्लम हुई थी। लेकिन सीयूईटी ने इस बार का जो एग्जामिनेशन कराने की सोची है, सिंस इन्होंने ऐसा बोला है तो मुझे लग रहा है करीब करीब अब ऐसे तो हवा में तो बात नहीं करेंगे, इन्होंने ऐसा सोच लिया है तभी ऐसा बोला होगा मेरे ख्याल से। और इसकी हम ऑथेंटिसिटी इस चीज से समझ सकते हैं कि टाइम्स नाउ न्यूज है, है ना। आ, तो बोला कि has announce to conduct CUET UG in May, है ना, मई में होने वाला सीयूईटी एग्जामिनेशन आपका। As per the information shared by M Jagdish Kumar, third edition of the CUET UG will likely be conducted in hybrid mode. अब यहाँ पे एक वर्ड उन्होंने यूज किया है, हाइब्रिड मोड में ये कंडक्ट होने वाला है, which means OMR sheets and computer based test. तो ये देखने वाला होगा कि ये पूरी तरीके से ओएमआर पे शिफ्ट हो रहे हैं या कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट पे शिफ्ट हो रहे हैं, ये आ, आने वाले समय में ही धीरे धीरे पता चलेगा। This move will benefit students because they will be able to attempt examination in city of their choice. Obvious सी बात है। CUET UG 2024 key changes this year as per the officials by adopting pen and paper mode for subjects with a large registration and computer based test for papers with a smaller registration. मतलब शायद ये ऐसा लिखना चाह रहे हैं कि कंप्यूटर बेस्ड में हम कुछ छोटे रजिस्ट्रेशन की संख्या रखेंगे और पेन पेपर में मेनली लेंगे। Will ensure that CUET UG can be conducted in a shorted duration. मतलब कम समय, मतलब शायद एक ही दिन में कर रहा हूँ complete. If the examination will be held for a subject on a single day, जैसा मैंने अभी आपको कहा, it will eliminate the requirement for the score normalization. Of course अगर एक ही पेपर हो रहा है सभी बच्चों के बीच में तो नॉर्मलाइजेशन की जरूरत नहीं पड़ने वाली है, नहीं पड़ने वाली है। For the last two years we had conducted, ये शायद इनका स्टेटमेंट आ रहा है शायद, है ना। For the last two years we had conducted the test for the same paper over a period of two or three days in our endeavor to provide the first choice center to the students as much as possible. Uh, but this year, by adopting the OMR mode, a large number of centers will be available at schools and colleges, enabling us to conduct the test across the country on the same day. If the test is conducted on multiple days for the same paper, normalization is required. मतलब अगर हम टेस्ट को कंडक्ट कर रहे हैं on multiple days for the same paper, मतलब ऑफ कोर्स <laughs> अलग अलग पेपर्स होंगे, मतलब लेकिन हम सेम एग्जामिनेशन की बात करें, normalization is required and it is a scientific method, the UGC chairman told PTI. तो कुल मिला के इनका कहना यह है कि भाई uh, ये डिफरेंट डेज पे हो रहा है, वैसे तो उसको साइंटिफिक मेथड कह रहे हैं और of course world wide accepted methods में से ही आता है, है ना। और uh, लेकिन कहीं ना कहीं इस चीज को देखा गया कि इस बार उतना ज्यादा फेयर इनफ वो चीज नहीं रही, क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने अच्छे मार्क्स के बावजूद अगर परसेंटाइल कम रहता तो कहीं ना कहीं चुभता है, दिल में दर्द होता है, है ना। आ, काफी मेहनत करने के बाद जब निराशा हाथ लगती है तो उन बच्चों से पूछना पूछोगे तब समझ में आता है कि हाँ यार आ, किस तरह के काम हुआ। हाँ, अगर कम नंबर पे ज्यादा परसेंटाइल आई तो वो भी ठीक है, लेकिन कहीं ना कहीं अगर आप मल्टीपल शिफ्ट में लेते हैं तो पेपर का जो एक कहते हैं ना कि लेवल वो कहीं ना कहीं इंश्योर करना पड़ता है। तो जैसे इन्होंने सीयूटी के लिए तो साफ साफ ऐसा कह दिया है कि कहीं ना कहीं इन सब चीजों को पे ऊपर नहीं जाएंगे, पेन पेपर मोड में शायद वापस आएंगे, उसमें शायद लार्ज नंबर ऑफ रजिस्ट्रेशन होंगे, शायद सीबीटी मोड को भी जिंदा रखने की कोशिश की जाएगी, क्योंकि डेफिनेट सी बात है कि इतना इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं होगा कंट्री में कि आप एक ही दिन में इतने सारे बच्चों का एग्जामिनेशन ले लें, है ना। और uh, मेरे ख्याल से इसमें इसको भी अच्छे खासे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स मेरे ख्याल से इस एग्जामिनेशन में होते होंगे, मेरे ख्याल से पाँच छह लाख से तो ऊपर ही होते होंगे, ठीक है। होपफुली अगर एनटीए जो जेई मेन भी कंडक्ट कराता है, क्योंकि नीट भी अगर आप देखो तो एक ही दिन में कंडक्ट होता है, सीयूटी में बात कही दी इन्होंने कि एक दिन में ही कंडक्ट कराने वाले हैं। अगर जेई मेन के लिए भी ऐसी कोई प्रावधान हो जाए तो I think it is a favourable step. आप बताइए कमेंट में कि आपके लिए फेवरेबल स्टेप है या मल्टीपल एग्जामिनेशन वाली चीज ही आपको अच्छी लग रही है। ऑफ कोर्स सीबीटी मोड में देना कंफर्टेबल हो गया तो कहीं ना कहीं बच्चों को लगता है कि भाई सीबीटी मोड में दे तो बेहतर रहता है, मैं ये बात समझता हूं। आप पेन पेपर में जाना कहीं फिर से थोड़ा सा पुराने फॉर्मेट में जाना जैसा हो जाएगा, लेकिन जब भी पेन पेपर में भी होता तो ऐसा कोई बुरा एग्जामिनेशन नहीं होता था, कहीं कोई इतनी दिक्कतें नहीं आती थी। तो ये छोटा सा एक अपडेट था, मैंने सोचा आपके साथ शेयर कर लूं। आ, परेशान होने वाली कोई बात नहीं है, एक दिन में हो दस दिन में हो, क्या ही फर्क पड़ता है, है ना। आ, देखते हैं आगे कैसे क्या होता है। आप अपनी ओपिनियन को कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बतलाइएगा। Thank you very much.